ओम शांति। सुनते हैं 25 जनवरी 1980 की अव्यक्त वाणी। आज की अव्यक्त वाणी का टाइटल है बिंदु का बिंदु से मिलन। वाह, कितना सुंदर टाइटल है। आज की अव्यक्त वाणी में प्यारे बाबा ने जो बताया सर्व मुरलियों का सार क्या है। फिर बाबा ने बताया हर बच्चे को कैसा दिव्य दर्पण बनना है। फिर प्यारे बाबा ने बताया दो प्रकार की आत्माएं कौन कौन सी हैं। और लास्टली बाबा ने संगम की किस बात को कॉपी किया गया। <laughs> तो आओ चलो सुनते हैं 25 जनवरी 1980 की अव्यक्त वाणी, बिंदु का बिंदु से मिलन। आज बाप दादा मिलने के लिए आए हैं। मुरली तो बहुत सुनी है, सर्व मुरलियों का सार एक ही शब्द है, बिंदु, जिसमें सारा विस्तार समाया हुआ है। बिंदु तो बन गए हो ना। बिंदु बनना, बिंदु को याद करना और जो कुछ बीता उसको बिंदु लगाना। हाँ, बाबा ने कितना सुंदर कहा, सब मुरलियों का सार बिंदु। बिंदु बनना, बिंदु को याद करना और जो बीता उसे बिंदु लगाना। यह सहज अनुभव होता है ना। यह अति सूक्ष्म और अति शक्तिशाली है, जिससे आप सब भी सूक्ष्म फरिश्ता बन, मास्टर सर्वशक्तिवान बन पार्ट बजाते हो। सार तो सहज है ना, या मुश्किल है? डबल फॉरेनर्स क्या समझते हैं? सहज है या डबल फॉरेनर्स को डबल इजी है? अब तो बाप दादा सार स्वरूप देखना चाहते हैं। हरेक बच्चा ऐसा दिव्य दर्पण हो जिस दर्पण द्वारा हर मनुष्य आत्मा को अपने तीनों काल दिखाई दें। ऐसे त्रिकाल दर्शन कराने वाले दर्पण हो जिस दर्पण से क्या था और अभी क्या हूं और भविष्य में क्या मिलना है, ये तीनों काल स्पष्ट दिखाई देने से सहज ही बाप से वर्षा लेने के लिए आकर्षित होते हुए आएंगे।
जब साक्षात्कार करेंगे अर्थात जानेंगे, और ऐसे जानेंगे जैसे स्पष्ट देखने का अनुभव हो, तो जब माने जानेंगे अर्थात अनुभव करेंगे व देखेंगे कि अनेक जन्मों की प्यास व अनेक जन्मों की आशाएं मुक्ति में जाने की व स्वर्ग में जाने की अभी पूर्ण होने वाली हैं, तो सहज ही आकर्षित होते जाएंगे। अब सुनिए, दो प्रकार की आत्माएं हैं। भक्त आत्माएं प्रेम में लीन होना चाहती हैं और कोई आत्माएं ज्योति में लीन होना चाहती हैं। दोनों ही लीन होना चाहती हैं। ऐसी आत्माओं को सेकंड में बाप का परिचय, बाप की महिमा और प्राप्ति सुनाए, संबंध की लवलीन अवस्था का अनुभव कराओ। लवलीन होंगे तो सहज ही लीन होने के राज को भी समझ जाएंगे। तो वर्तमान समय लवलीन का अनुभव कराओ, भविष्य लीन का रास्ता बताओ, तो सहज ही प्रजा बनाने का कार्य हो जाएगा। ऐसे त्रिकालदर्शी बनाने का दिव्य दर्पण बने हो। ऐसे दिव्य दर्पण में अपने पुरुषार्थ के हर समय के रिजल्ट का चित्र खींचो कि समर्थ रहे या व्यर्थ में गए। व्यर्थ का पोज और समर्थ का पोज दोनों ही दिखाई देंगे। समर्थ का पोज क्या होगा? मास्टर सर्वशक्तिवान व दिल तख्त नशीन। व्यर्थ का पोज क्या होगा? सदा युद्ध के रूप में योद्धे का पोज होगा। तख्त नशीन नहीं, लेकिन युद्ध स्थल पर खड़े। तख्त नशीन सफलता मूर्त और युद्ध स्थल में खड़े हुए मेहनत की मूर्त होंगे। छोटी सी बात में भी मेहनत ही करते रहेंगे। वह याद स्वरूप होंगे तो वह फरियाद स्वरूप होंगे। ऐसे अपना भी स्वरूप देखते रहेंगे और दूसरे को भी तीनों काल का दर्शन कराएंगे।
ऐसे दिव्य दर्पण बनो, समझा? आज तो डबल फॉरेनर्स और गुजरात से मिलना, दोनों की डांस करने में राशि एक ही है। <laughs> हाँ, डबल फॉरेनर भी बड़ी सुंदर डांस करते हैं और गरबा आदि गुजराती भी बहुत अच्छा करते हैं। यह भी नाचते हैं और वे भी खूब नाचते हैं। <laughs> गुजरात वाले भी प्रेम स्वरूप हैं और डबल फॉरेनर्स भी प्यार के अनुभव के आधार पर भागते हैं। ज्ञान के साथ साथ प्यार मिला है ना, उस रूहानी प्यार ने ही इन्हें प्रभु का बनाया है। डबल प्यार मिलता है, एक तो बाप का और दूसरा परिवार का। तो प्यार के अनुभव ने परवाना बना दिया। प्यार विदेशियों के लिए चुंबक का काम करता है, फिर सुनने व मरने के लिए भी तैयार हो जाते हैं। यह मरना तो पसंद है ना, ये मरना अर्थात स्वर्ग में जाना, इसलिए मरने वाले के लिए कहते हैं स्वर्ग गया। वह मरने वाले नहीं जाते हैं, लेकिन अब सुनिए कहाँ की रस्म कॉपी की है, लेकिन संगम पर जो मरा वह स्वर्ग गया। इसकी कॉपी करके जो देह से मरते हैं उसके लिए अखबार में डालते हैं कि फलाना स्वर्ग गया। <laughs> तो मरना पसंद है ना, अपनी मर्जी से मरे हो ना, मजबूरी से तो नहीं मरे। यह सारी सभा मर्जीवा बनने वालों की है, कहाँ सांस रुका हुआ तो नहीं है। पुरानी दुनिया में यही वंडर है जो मरे हुए भी हंसते हैं। फॉरेनर्स बाबा की बातों से हंस रहे थे। अच्छा, अब आप लोगों की क्रिश्चियन फिलॉसफी में भी है ना कि मुर्दों में आकर जान डालते हैं। पहले मुर्दे बने फिर जान पड़ गई, नया जन्म हो गया। इस मरने में मजा है, डर नहीं है। अब दीदी जी से, वर्तमान समय महावीरों की वतन में विशेष महफिल लगती है। क्यों लगती है वह जानती हो? आजकल बाप दादा ने जैसे स्थापना में ब्रह्मा के संपूर्ण स्वरूप द्वारा साक्षात्कार कराने की सेवा ली, ऐसे आजकल अष्टरतन सो इष्ट रतन उनको भी शक्ति के रूप में साथ साथ साक्षात्कार कराने की सेवा कराते हैं। स्थूल शरीर द्वारा साकारी ईश्वरीय सेवा में बिजी रहते हो, लेकिन आजकल अनन्य श्रेष्ठ आत्माओं की डबल सेवा चल रही है।
जैसे ब्रह्मा द्वारा स्थापना की वृद्धि हुई, वैसे अभी शिव शक्ति के कंबाइंड साक्षात्कार द्वारा साक्षात्कार और संदेश मिलने का कार्य आपके सूक्ष्म शरीरों द्वारा भी हो रहा है। तो बाप दादा अनन्य बच्चों को इस सेवा में भी सहयोगी बनाते हैं। इसलिए सूक्ष्म सेवा के प्रैक्टिकल प्लान के कारण वहां महफिल लगती है। इसलिए महावीर बच्चों को कर्म करते भी किसी भी कर्म बंधन से मुक्त सदा डबल लाइट रूप में रहना है। बाप ने सूक्ष्म वतन में इमर्ज किया, सेवा कराई, उसकी अनुभूति आगे चलकर बहुत करेंगे। डबल सेवा का पार्ट चल रहा है ना। बाप दादा अनन्य बच्चों के संगठन द्वारा भक्तों को और वैज्ञानिकों को दोनों को टचिंग कराने की सेवा कराते रहते हैं। उनमें अनन्य भक्ति के संस्कार जो आधा कल्प भक्ति मार्ग को चलते रहेंगे और वैज्ञानिकों को परिवर्तन करने और रिफाइन साधन बनाने में, जो साधन जैसे ही संपन्न होंगे तो उसको सुख संपूर्ण आत्माएं लेंगी, ये नहीं ले सकेंगे। तो दोनों ही कार्य सूक्ष्म सेवा द्वारा हो रहे हैं। समझा? सारा दिन में सूक्ष्म वतनवासी कितना समय होकर रहती हो? दीदी से पूछ रहे हैं बाबा कि स्थूल सेवा ज्यादा है। आप लोग कितना भी बिजी रहो, बाप तो अपना कार्य करा ही लेते हैं। अपने संपूर्ण आकार का अनुभव किया है, जैसे साकार आकार हो गए, आप सबका भी संपूर्ण आकारी स्वरूप है, जो नंबरवार हरेक साकार आकार बन जाएंगे। आकार बन करके सेवा करना अच्छा है या साकार शरीर परिवर्तन कर सेवा करना अच्छा है? एडवांस पार्टी तो साकार शरीर परिवर्तन कर सेवा कर रही है, लेकिन कोई कोई का पार्ट अंत तक साकारी और आकारी रूप द्वारा भी चलता है। आपका क्या पार्ट है? किसका एडवांस पार्टी का पार्ट है, किसका अंतर्वाहक शरीर द्वारा सेवा का पार्ट है? दोनों पार्ट का अपना अपना महत्व है। फर्स्ट सेकंड की बात ही नहीं है। वाह वाह वाह, आज कितनी बातें बाबा क्लियर कर रहे हैं। और देखिए 80 की मुरली थी और दीदी भी 83 मैं समझता हूँ शरीर छोड़ गए थे। तो फर्स्ट सेकंड की बात नहीं, वैरायटी पार्ट का महत्व है। एडवांस पार्टी का भी कार्य कोई कम नहीं है। सुनाया ना, वह जोर शोर से अपने प्लान बना रहे हैं। वहां भी नामी ग्रामी है, हम्म, वहां भी नामी ग्रामी है। फिर सभी सदा मणि के समान चमकते हो। मणि सदा चमकती है ना, एक एक मणि की कितनी वैल्यू होती है। वो अमूल्य रत्न है जिसकी कीमत आज के मानव कुछ कर नहीं सकते, क्योंकि बाप के बन गए ना, तो बाप के बने अमूल्य रत्न बन गए, सारे विश्व के अंदर सर्वश्रेष्ठ आत्मा हो गए। इतनी खुशी रहती है। जैसे शरीर का ऑक्यूपेशन सदा याद रहता है, वैसे आत्मा का ऑक्यूपेशन भी कभी भूलना नहीं चाहिए। संगम युग का श्रेष्ठ भाग्य यह बाप के अमूल्य रतन बनना। कितने प्यार भरे, हाँ, बिंदु बन के सदा बिंदु को देखना है और जो बात हो जाए उसे भी बिंदु लगाना है और दिव्य दर्पण बनना है। ओम शांति।
और अब यह एक बहुत अच्छी वीडियो भी ज़रूर देखें।